Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 22 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे 15 करंट अफेयर्स क्वेश्चंस। तो आप इस पूरा वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। वीडियो को लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर मेरे द्वारा बनाए गए करंट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ तो अब रेलवे ग्रुप डी आपका एग्जाम है आने वाले समय में, तो आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ देना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप कितनी भी तैयारी कर लें जब तक आप ऑनलाइन टेस्ट मॉक टेस्ट नहीं देंगे तब तक आपका जो है तो उतनी तैयारी बेहतर नहीं हो पाएगी। तो उसी के अंतर्गत मैं आपके लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट लेकर आया हूँ। टोटल थर्टी मॉक टेस्ट रहेंगे और उसका प्राइस रहेगा मात्र वन फोर्टी नाइन रुपीज़। लेकिन यदि आप हमारे सब्सक्राइबर तो आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, तो पड़ेगा वन ट्वेंटी रुपीज़। उसके लिए आपको कोड लगाना पड़ेगा, ठीक है। और वो जो दोस्तों ये जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट है, टेस्ट सीरीज है, ये same to same railway exam pattern पर आधारित है। इसमें current affairs, general science, maths, reasoning के पूरे क्वेश्चन हैं। आप इस टेस्ट सीरीज को अपने कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप कहीं से भी दे सकते हैं, बहुत ईजी है। और किसी भी तरह की इंक्वायरी के लिए Helpline number भी दे दिया गया, तो आप उस Helpline number पर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होती है Helpline number पर कॉल करके अपनी प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हैं। तो देख लीजिए, यदि आपका ग्रुप डी का एग्जाम है तो आपको बेहद ज़रूरी है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना। तीस टेस्ट सीरीज़ है, तीस टेस्ट है टोटल, और बहुत ही कम वैल्यू में, बहुत ही कम चार्ज में आपको मिल रहा है। तो इस टेस्ट सीरीज़ को आप बिल्कुल मिस ना करें, दे दें। बहुत बेनिफिशियल आपको आने वाले ग्रुप डी एग्जाम में यदि आपका है तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लें इस टेस्ट सीरीज़ को, ठीक है। चलिए, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए स्टार्ट। पहला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस अभिनेत्री को स्मिता पाटिल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों हाल ही में जो है तो अनुष्का शर्मा को, ठीक है, अनुष्का शर्मा को स्मिता पाटिल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको बता दें, केंद्रीय परिवहन मंत्री मुंबई में प्रियदर्शनी अकादमी वैश्विक पुरस्कार की चौंतीसवीं वर्षगांठ के दौरान बॉलीवुड अभिनेत्री अनुष्का शर्मा को सम्मानित किया है और उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए स्मिता पाटिल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि इनकी अभी ये जो सुई धागा फिल्म रिलीज होने वाली है और इन्होंने जो दो हज़ार आठ में रब ने बना दी जोड़ी से शाहरुख खान के साथ अपना पहला प्रदर्शन किया था, ठीक है। तो हाल ही में किस अभिनेत्री को, किस एक्ट्रेस को स्मिता पाटिल पुरस्कार सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी अनुष्का शर्मा को। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं तो आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम है तो रिवीजन के लिए एक इंपॉर्टेंट बुक, बहुत ही सस्ती बुक है, मात्र थर्टी रुपये की बुक है। एल बुक पब्लिशर द्वारा बुक तैयार की गई, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स है वो, ठीक है। उसमें करंट अफेयर्स, जनरल साइंस और सारे नोट्स दिए गए हैं। तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपको तीस रुपये की बुक परचेज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, डीआरडीओ ने सामरिक मिसाइल प्रहार का कहाँ से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बालासोर से। कहाँ से? बालासोर से। आपको बता दें कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने जो है तो कॉम्प्लेक्स थ्री आईटीआर बालासोर ओडिशा से स्वदेशी विकसित सतह से सतह के टेक्निकल मिसाइल प्रहार का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। आपको बता दें कि रेंज स्टेशनों और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम ने मिसाइल की उड़ान के दौरान इसे ट्रैक किया। प्रहार एक समकालीन हथियार प्रणाली है जो कई प्रकार के हथियारों को ले जाने और विभिन्न प्रकार के लक्ष्यों को निशाना बनाने में सक्षम है। ठीक है, तो उस मिसाइल का क्या नाम है? प्रहार। ये आपको याद रखना है। साथ ही ये कहाँ से हुआ है? बालासोर उड़ीसा से। अगर बात करें श्रीहरिकोटा की तो ये आंध्र प्रदेश में स्थित है और पोखरण राजस्थान में स्थित है, बेंगलुरु कर्नाटका में। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे बात डीआरडीओ की हो रही है तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है सबसे पहले जान लीजिए, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, डीआरडीओ यानी डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। और दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958 में। ठीक है, 1958 में इसकी स्थापना हुई थी। अगर बात करें इसके हेडक्वार्टर की, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आपको हेडक्वार्टर याद रखना है, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। ठीक है, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है डीआरडीओ के दोस्तों? तो डीआरडीओ के वर्तमान में चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि अब इनकी हाल ही में नियुक्ति हुई है, दो तीन दिन पहले ही, एक सप्ताह पहले लगभग इनकी नियुक्ति है जी सतीश रेड्डी की। तो ये आपको याद रखना डीआरडीओ के वर्तमान में कौन है? चेयरमैन है। ठीक है, जी सतीश रेड्डी। और स्थापना हुई थी 1958 में। तो डीआरडीओ ने सामरिक मिसाइल प्रहार का कहाँ से सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है? बालासोर ओडिशा से। ठीक है, ये आपको याद रखना है। स्वदेशी जो तो विकसित सतह सतह की टेक्निकल मिसाइल है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस दोस्तों प्रतिवर्ष मनाया जाता है 21 सितंबर को। ठीक है, 21 सितंबर को। यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ा मिस्टेक हो गया दोस्तों, तो 21 सितंबर को प्रतिवर्ष जो है तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें कि 2018 का जो विषय शांति का विषय था, इसका विषय था, थीम था, वो था शांति का अधिकार, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 70। आपको बता दें दोस्तों कि दस सितंबर, दस सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को पेरिस में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया गया था। ठीक है, 10 दिसंबर 1948 को। तो प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को मनाया जाता है। वहीं दोस्तों बात करें अगर यहाँ पे 8 सितंबर की, तो प्रतिवर्ष विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, दिवस से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो प्रतिवर्ष 8 सितंबर को क्या मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस। वहीं बात करें दोस्तों अगर 16 सितंबर की, तो प्रतिवर्ष 16 सितंबर को दोस्तों मनाया जाता है विश्व ओजोन दिवस। ठीक है, अभी हाल ही में मनाया गया। अगर बात करें 11 जुलाई की दोस्तों, तो प्रतिवर्ष 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और बात करें अगर 29 जुलाई को, तो प्रतिवर्ष 29 जुलाई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को। ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गृह मंत्रालय ने किस सरकारी संस्था के साथ आपातकालीन स्थिति के लिए एक अत्याधुनिक समेकित नियंत्रण कक्ष की स्थापना हेतु एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इसरो। ठीक है, आपको बता दें कि गृह मंत्रालय और अंतरिक्ष विभाग भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने गृह मंत्रालय में आपातकालीन स्थिति के लिए एक अत्याधुनिक समेकित नियंत्रण कक्ष की स्थापना के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, यानी M O U, memorandum of understanding. अब यहाँ पे इसरो की बात हो रही है तो इसरो से रिलेटेड आपको बता देते हैं इसरो का फुल फॉर्म क्या है, I S R O. ठीक है, I S R O, Indian Space Research Organisation. ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन स्थापना कब हुई थी? 15 अगस्त 1969 में। ठीक है, 1969 में, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर के सिवान। ठीक, डॉक्टर के सिवान वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। मैं कई बार आपको रिपीट कर चुका हूं और मुझे उम्मीद है कि आप सबको ये रटा रटाया होगा, एग्जाम में आएगा तो आप लोग बिल्कुल राइट आंसर टिक करके आएंगे, इसलिए आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करेंगे, नहीं तो डेली मेरे रिवीजन करने का और पढ़ाने का उद्देश्य क्या रह जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, गृह मंत्रालय गृह मंत्रालय ने हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए कितने पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है? करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए दो। आपको बता दें केंद्रीय गृह मंत्री जो राजनाथ सिंह ने देश में महिला सुरक्षा सुदृढ़ करने के लिए नई दिल्ली में दो अलग अलग पोर्टल लॉन्च किए हैं। ठीक है, और अगर यहाँ पे बात करें वर्तमान में गृह मंत्री कौन है, होम मिनिस्टर कौन है, तो आप सबको पता है राजनाथ सिंह है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है, यानी होम सेक्रेटरी कौन है, तो वर्तमान में होम सेक्रेटरी हैं दोस्तों राजीव गौबा जी। ठीक है, राजीव गौबा जी वर्तमान में जो तो भारत के होम सेक्रेटरी हैं, गृह सचिव हैं। अब यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना, देखिए राजीव कुमार जो है वर्तमान में भारत के नीति आयोग के उपाध्यक्ष, ठीक है, एन I T I यानी नीति आयोग के जो वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है, वो है राजीव कुमार। ठीक है, और वर्तमान में गृह सचिव कौन है, राजीव गौबा, ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में जारी विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में पिछले वर्ष एक करोड़ लोग टीबी से पीड़ित हुए, जिनमें से कितने लोग भारत से हैं? करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी 27 परसेंट। आपको बता दें हाल ही में जारी विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में पिछले वर्ष एक करोड़ लोग टीबी से पीड़ित हुए, जिनमें 27 परसेंट लोग भारत से हैं। ठीक है, और दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। सात अप्रैल 1948 को जो तो विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई थी, ये आपको याद रखना है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर है विश्व स्वास्थ्य संगठन का। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या है, तो विश्व के समस्त लोगों को स्वास्थ्य की उच्चतम संभव दशा को प्राप्त करना। और यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता है कि डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है वर्तमान में, वो है टेड्रोस अधानोम। ठीक है, टेड्रोस टेड्रोस अधानोम जो है तो वर्तमान में विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक हैं, हेड हैं। ठीक है, ये आपको याद रखना। और यहाँ पे दोस्तों बता दें प्रतिवर्ष सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, क्योंकि सात अप्रैल को स्थापना हुई थी विश्व स्वास्थ्य संगठन की, यानी डब्ल्यू एच ओ की, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, W H O वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना हुई थी सात अप्रैल को, तो प्रतिवर्ष सात अप्रैल को ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। ठीक है, आपको मैं एक क्वेश्चन से लगभग दस फैक्ट बताता हूँ, आपका एक क्वेश्चन ही लगभग दस क्वेश्चन तैयार होते हैं दोस्तों। तो ये सारे चीज़ें आपको क्या है, रिवीजन जरूर करना है, नोट करके रिवीजन करेंगे तभी आपको चीज़ें कंठस्थ रहेंगी, नहीं तो ऐसे में क्या होगा, एक दिन पढ़ेंगे अगले दिन चीज़ें भूल जाएंगी। तो ये आपको मैं कई बार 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 जो है फोर्स करता हूँ कि चीज़ों को आपको रिवाइज़ करना है, तभी आपको याद रहेंगी। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, उत्तर कोरिया का सर्वोच्च नेता किम जोंग उन और दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन हाल ही में किस पर्वत पर मुलाकात की है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी माउंट पेक्टू। आपको बता दें कि उत्तर कोरिया का सर्वोच्च नेता जो है जिम किम जोंग उन और दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति जो है Moon Jae in Moon Jae in ने अपनी तीन दिवसीय शिखर वार्ता के अंतिम दिन गुरुवार को उत्तर कोरिया का पवित्र पहाड़ माउंट पेक्टू का भ्रमण किया है। ठीक है, माउंट पेक्टू का। ठीक है, और अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है, तो उत्तर कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग। ठीक है, उत्तर कोरिया की राजधानी प्योंगयांग। चलिए क्वेश्चन नंबर एट से देख लेते हैं। चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे से कौन सा देश तीसरे रणनीतिक साझेदार के रूप में शामिल होने जा रहा है? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सऊदी अरब। आपको बता दें कि चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे में अब तीसरा रणनीतिक साझेदार भी शामिल होने जा रहा है, ये नया साझेदार सऊदी अरब होगा। ठीक है, और सऊदी अरब की दोस्तों यहाँ पे बात करें कर, कैपिटल क्या है, वो रियाद और करेंसी है सऊदी अरबिया रियाद। ठीक है, सऊदी अरबिया रियाल है यहाँ की करेंसी और किंग है यहाँ के सऊदी अरब के वह सलमान। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारत में किस स्थान पर पहली बार हींग का पौधा उगाने में सफलता हासिल हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी किन्नौर, हिमाचल प्रदेश में। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के छोटे से गांव लिप्पा में भारत में पहली बार हींग उगाने में सफलता हासिल हुई। इसे दो साल की मेहनत से उगाया गया है। अगर बात करें यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और यहाँ के सीएम है जयराम ठाकुर। और एक क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है हिमाचल प्रदेश से, नाफ्था झाकरी परियोजना कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में ही। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, किस देश के राष्ट्रपति ने ट्रान दाई क्वांग का 21 सितंबर 2018 को लंबी बीमारी के बाद इकसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है वियतनाम। आपको बता दें कि वियतनाम के राष्ट्रपति ट्रान देई क्वांग का 21 सितंबर 2018 को लंबी बीमारी के बाद इकसठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ वियतनाम के जो तो पोलित ब्यूरो निर्णायक फैसले लेने वाली कमेटी के सदस्य थे। ठीक है, और अगर बात करें वियतनाम की तो यहाँ की राजधानी है हनोई और वियतनाम की जो करेंसी है वो वियतनामी दोंग। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी की एक रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2005-6 से वित्त वर्ष 2015-16 के बीच किस देश में 27.1 करोड़ लोग गरीब से उभरे हैं? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत, इंडिया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देख लेते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने सभी विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थानों को कितने सितंबर को सर्जिकल स्ट्राइक दिवस का आयोजन करने के आदेश दिए हैं? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उनतीस सितंबर को, ठीक है, ऑप्शन डी उनतीस सितंबर को, ठीक है। आपको बता दें कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी ने सभी विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों को उनतीस सितंबर को सर्जिकल स्ट्राइक दिवस आयोजन करने का आदेश दिया है। और यूजीसी के बारे में दोस्तों यहाँ पे बात करें, यूजीसी, ठीक है, यूजीसी इसका फुल फॉर्म क्या है? यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक है, और यानी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। अभी ये क्या है? इसकी स्थापना हुई थी 1956 में, इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। ये दोस्तों यूजीसी जो केंद्रीय सरकार का उपक्रम है, जो सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कॉलेज और यूनिवर्सिटी को अनुदान प्रदान करता है और ये यूनिवर्सिटी को मान्यता भी प्रदान करता है यूजीसी, ठीक है। ये यूजीसी है जो यूनिवर्सिटीज़ को मान्यता प्रदान करता है, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1958 में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने निम्न में से किसे सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया में गैर आधिकारिक स्वतंत्र निदेशक बनाने को मंजूरी दे दी है? इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए डी पुरंदेश्वरी, ठीक है। आपको बता दें कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने डी पुरंदेश्वरी को सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया में गैर आधिकारिक स्वतंत्र निदेशक बनाने की मंजूरी दे दी है। पुरंदेश्वरी जो है ये नियुक्ति इनकी तीन साल के लिए की गई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस देश की सरकार ने रूस से Sukhoi S U thirty five लड़ाकू विमान और ज़मीन से हवा में मार करने वाली एस फोर हंड्रेड मिसाइल खरीदने के लिए चीनी सेना की एक इकाई पर कड़े प्रतिबंध लगाए हैं? करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी अमेरिका सरकार, ठीक है, अमेरिका गवर्नमेंट। अब देख लेते हैं दोस्तों आ, कल का उत्तर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था परमाणु ऊर्जा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी कमलेश नीलकांत व्यास यानी के एन व्यास। लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2018 किसे दिया गया? ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। यदि आप डेली वीडियोस देखते हैं तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखें जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, देख लीजिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। और यदि आप रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम है तो उस टेस्ट सीरीज को जरूर परचेज कर लें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। टोटल तीस mock test आपको मिल जाएंगे, तो आप जरूर देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए टेस्ट सीरीज देना। यदि आप रेलवे ग्रुप डी एग्जाम देने जा रहे हैं तो टेस्ट सीरीज जरूर देके जाइए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर लें और Instagram पर भी फॉलो कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।